तो चलिए आज बात करते हैं जीके के तीन मज़ेदार क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और घंटी दबाने ना भूले और लाइक करने ना भूले, वीडियो अच्छे लगे तब। पहला क्वेश्चन है, तरबूजा या खरबूजा में कितना परसेंट पानी होता है? चंद्रमा का वजन कितना होता है? तीसरा क्वेश्चन है, दूध या दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? तीनों मज़ेदार क्वेश्चन होने वाला है, तो ध्यान दीजिएगा। हम आपको कुछ तस्वीर दिखा देंगे इससे पहले। तीनों मज़ेदार क्वेश्चन याद करने वाले बातें हैं, इसलिए तीनों क्वेश्चन को आप हमेशा के लिए याद करना बहुत ज़रूरी है। तो ये तीनों क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार क्वेश्चन होने वाला है, तो ध्यान दीजिएगा। अगर लाइफ में कुछ करनी है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और ध्यान से देखें, पूरी तरह से आकर्षित होकर देखें ताकि ध्यान इधर उधर ना जाए और वीडियो को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो ध्यान दीजिए, कुछ हम आपको तस्वीर दिखाते हैं। ये सब जो हुआ तरबूज खरबूज का हुआ, ये नींबू का तस्वीर है, ये भी खरबूज का है, जो इसी के बारे में बात करेंगे कितना परसेंट पानी होता है, ध्यान दीजिए। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, चंद्रमा का वजन कितना होता है? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, चंद्रमा का वजन कितना होता है, तो गौर करने वाली बात है, ध्यान दीजिए कितना होता है। चंद्रमा का वजन इक्यासी अरब टन, यानी इक्यासी देकर नौ जीरो इतना होता है, ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, पहला बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होने वाला है और ये क्वेश्चन याद रखना बहुत जरूरी है। तरबूजा, खरबूजा या पलेजा में कितना परसेंट पानी होता है? ध्यान दीजिए, इसका सही जवाब होगा बिरानवे से छियानवे परसेंट पानी होता है, यानी कि बिरानवे से छियानवे परसेंट तरबूज या खरबूजा में पानी होता है। और एक बात ध्यान दें, खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, कम से कम पाँच मिनट बाद। अगला क्वेश्चन है, दही में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है? दही में कौन सा बैक्टीरिया यानी जीवाणु पाया जाता है? ध्यान दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही जवाब होगा, उत्तर है लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु पाया जाता है। दही में जो छोटे-छोटे किले होते हैं जो सूक्ष्मदर्शी यंत्र की सहायता से देखा जाता है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दें। इसी तरह के मज़ेदार क्वेश्चन देते रहेंगे।